नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। मैं आप लोगों को एक ऐसी जादुई लकड़ी के बारे में बताने जा रहा हूं जो लोहे को भी काट सकती है। जी हां दोस्तों, साथ ही साथ वह एक ऐसी जादुई लकड़ी है जो पानी की विपरीत दिशा में बहती है। जी हां दोस्तों, तो चलिए हम आपको बताते हैं इस जादुई लकड़ी के बारे में और इस जादुई लकड़ी का क्या नाम है और यह जादुई लकड़ी कैसे मिल सकती है। पूरी जानकारी दूंगा अपने इस वीडियो में, तो आप सभी से अनुरोध है इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा जो मैं समझाना चाहता हूं। जी हां दोस्तों, क्योंकि जिस जादुई लकड़ी के बारे में मैं आप लोगों को बताना चाह रहा हूं यह वह प्राचीन ज्ञान है जिसके बारे में शायद बहुत कम लोगों को पता है। वैसे तो दोस्तों देखा जाए तो हमारे भारतवर्ष में अनेकों प्रकार की आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां, तांत्रिक जड़ी बूटियां एवं चमित चमत्कारी जड़ी बूटियां भरी पड़ी हैं। तो दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि चितावर की लकड़ी के द्वारा कैसे लोहे को काटा जा सकता है। साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कि पानी के विपरीत दिशा में यह जादुई लकड़ी क्यों बहती है। लेकिन इससे पहले यदि आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि हम अपने चैनल के माध्यम से ऐसी ही प्राचीन जानकारी लाते रहते हैं और हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। जी हाँ दोस्तों, तो आप सभी से अनुरोध है कि भाई वीडियो जरूर लाइक कर दिया करो यार, आपके लिए ऐसी दिव्य जानकारियां लाते रहते हैं। तो दोस्तों आपका भी कर्तव्य बनता है कि आप लोग हमारा हौसला बढ़ाइए और हमारी वीडियो को लाइक करिए और दूसरों के साथ भी शेयर करिए ताकि वो लोग भी ऐसी दिव्य जानकारी का लाभ ले सकें। तो दोस्तों चलिए हम आपको बताते हैं उस चमत्कारी दिव्य जादुई लकड़ी के बारे में। दोस्तों उस चमत्कारी दिव्य जादुई लकड़ी का नाम है चितावर की लकड़ी। जी हाँ दोस्तों, चितावर की लकड़ी एक ऐसी चमत्कारी लकड़ी है जो पानी की विपरीत दिशा में बहती है। जी हाँ दोस्तों, जैसे मान लो कि पानी की जो धार है ना वो नीचे की तरफ जा रही है और यदि वहां पर जो है चितावर की जादुई लकड़ी रख दी जाए तो दोस्तों वो क्या होगा, वो वो जो ऊपर की ओर आएगी, ना कि पानी की धारा के साथ बहेगी। नहीं, जहां से पानी बह रहा है ना, जिस ओर जा रहा है पानी उस ओर नहीं जाएगी, जहां से पानी आ रहा है उस ओर यह जादुई chitawar lakdi जाएगी। साथ ही साथ दोस्तों इस जादुई chitawar lakdi से लोहे को भी काटा जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, लोहे से भी मतलब लोहे को भी आसानी से काटा जा सकता है। कैसे काटा जा सकता है? तो दोस्तों जो जो चितावर की जो ये जादुई लकड़ी होती है, सबसे पहले तो इसको प्राप्त किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, और जैसे ही आपको यह प्राप्त हो जाए तो दोस्तों इस लकड़ी को जो है जैसे ही आप लोहे के ऊपर जो है ऐसे खींच देंगे ना रेखा की तरह, तो लोहा कट जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों आप लोगों को भी सुनकर हैरानी हो रही होगी कि मैं क्या बातें बोल रहा हूं, लेकिन दोस्तों ये सच है, क्योंकि दोस्तों जो चितावर की जादुई लकड़ी है उसमें बहुत अद्भुत दिव्य शक्ति होती है। एक तरह से कह सकते हो कि हमारे प्रकृति में एक ऐसी जादुई लकड़ी है जिसके पास इतना दम है कि वो लोहे को भी काट सकती है। लेकिन बहुत सारे लोगों को हैरानी हो रही होगी, लेकिन दोस्तों क्या करें, जानकारी ही ऐसी है तो हैरान तो होगे ही होगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको मैं ये भी बताने जा रहा हूं कि इस जादुई लकड़ी को हम प्राप्त कैसे कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, और यह लकड़ी में ऐसा क्या चीज है? तो दोस्तों ऐसा है कि भाई साहब ये जो जादुई लकड़ी है ना चितावर, इतनी अद्भुत है, इतनी रहस्यमयी है, क्या बताऊं। यदि इस जादुई chitawar lakdi ke बारे में यदि और अच्छे से खोज की जाए तो दोस्तों यकीन मानिए मनुष्य की आयु लंबी की जा सकती है। पता है कितने वर्ष तक? 400 साल से ज्यादा वर्ष तक। जी हाँ दोस्तों, साथ ही साथ कई रोगों में इसका लाभ होता है। जी हाँ दोस्तों, एक तो और बात बताऊं दोस्तों, यदि इसका काढ़े का सेवन किया जाए तो दोस्तों शरीर कायाकल्प हो जाता है, शरीर में दैवी शक्तियों का वास हो जाता है। बहुत दिव्य एवं चमत्कारी जादुई लकड़ी है ये चितावर। दोस्तों chitawar lakdi कहाँ मिलती है आपको मालूम है? इसकी जो पहचान है ना, केवल और केवल जो है कौवे पक्षी को है। जी हाँ दोस्तों, कौवे के साथ साथ कुछ और पक्षी हैं जिनका हम वीडियो लेकर के आएंगे। कौवा पक्षी को इस जादुई लकड़ी की बहुत ज्यादा पहचान है और इस जादुई लकड़ी को कौवा ही पहचान सकता, मनुष्य नहीं पहचान सकता। सही बात बताऊं तो भाई ये बात सच है। लेकिन दोस्तों आजकल क्या है, यूट्यूब पर नकली चितावर लकड़ियां बहुत ज्यादा हैं, समझ रहे हो बात? तो दोस्तों क्या है कि जो जो नक, जो नकली chitawar lakdi है ना, तो लोग जो है उसको अलग अलग प्रकार से जो है उसको जो है चला रहे हैं रस्सी बांध करके और दिखा रहे हैं। लेकिन दोस्तों वो जो है वो लोकल वो लोकल है चितावर, वो मनुष्य के पहचान से बाहर है। जी हाँ दोस्तों, हाँ मनुष्य कब पहचान सकता है? जब उस लकड़ी को वो देखेगा। और केवल और केवल कम मनुष्यों के पास इसकी जानकारी है। इसको सब सबसे ज्यादा जो पहचानता है वो कौवा पक्षी है। कौवा पक्षी के साथ जो दूसरे पक्षी भी हैं उनके बारे में भी मैं वीडियो बताऊंगा। साथ ही साथ दोस्तों इस लकड़ी को तांत्रिक लोग, ओझा लोग, जो छोटे मोटे तांत्रिक नहीं, जो बहुत बड़े जो तांत्रिक होते हैं उनको मालूम होता है। साथ ही साथ जो जो साधु संत होते हैं, जो पहाड़ियों में तप करते हैं ना, उनको मालूम होता है इस रहस्यमय chitawar lakdi के बारे में। लेकिन वो किसी को बताते नहीं है। चाहे तुम उनसे कितनी भी मीठी मीठी बातें कर लो, कितनी भी सेवा कर लो, वो नहीं बताएंगे। हाँ, जो मनुष्य निस्वार्थ भाव से उनकी सेवा करता है उसी को ही वो लोग ऐसी जानकारी देते हैं। आई बात समझ में? तो दोस्तों हम इसी चितावर के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपको हैरानी में डाल देगा। chitawar lakdi यदि किसी को प्राप्त हो जाए तो दोस्तों यकीन मानिए सोने पे सुहागा है।
इस चितावर लकड़ी को प्राप्त करने के लिए आपको मालूम है क्या करना पड़ेगा? इसको प्राप्त करने के लिए सबसे पहले आपको एक कौवे का घोंसला खोजना है। जी हाँ दोस्तों, कौवे का घोंसला। दोस्तों सही जानकारी दे रहा हूं मैं। कौवे का घोंसला, सबसे पहले आपको एक कौवे का घोंसला खोजना है, क्योंकि कौवे पक्षी को इस लकड़ी की पहचान अद्भुत तरीके से होती है। जी हाँ, तो दोस्तों आपको क्या करना है कि कौवा पक्षी, कौवा पक्षी का एक घोंसला खोजना है जहां पर उसने उसके बच्चे हों, कितने छोटे छोटे बच्चे होने चाहिए, बड़े बच्चे ना हो, ठीक है। तो आपको देख करके आना है कि उस पक्षी मतलब कौवा पक्षी के घोंसले में उसके बच्चे कितने छोटे हैं। यदि छोटे हैं तो दोस्तों आपको जो है एक, आपको ऐसे ऐसे जो है छल्ले बनवाने जो भारी हों, सौ सौ ग्राम के या पचास पचास ग्राम के, ठीक है, यानी कि बच्चे उड़ ना पाए, ऐसे छल्ले बनाना है। और उन कम से कम आपको दो से, यानी आप संख्या देख लीजिए जाकर के कितने पक्षी हैं, जितने पक्षी हैं उतने ही आप छल्ले बनवा लीजिए, ठीक है। अब जैसे कि, कि एक पक्षी है, एक पक्षी को तो दो छल्ले चाहिए, अगर उसके घोंसले में चार बच्चे हैं उस पक्षी के, ठीक है, चार पक्षी बच्चे हैं, ठीक है, तो आपको क्या करना है कि जो है चार यानी कि आठ, आपको जो है आठ जो है छल्ले बनवाने पड़ेंगे, पचास पचास ग्राम के, सौ सौ ग्राम के, ठीक है। और उनको जाकर के कौवे के बच्चे को पहना देना बड़े सावधानी के साथ, ठीक है। और पहनाने के बाद उनको दोस्तों क्या करना है, पहनाने के बाद क्या करना है, उसको आपको छोड़ देना है और वहां से चुपचाप उतराना, बड़े ही सावधानी से करिएगा, कौवा देख लेगा ना तो मार मार के चोंच दोस्तों आपका सिर घायल कर देगा, इसलिए बड़े सावधानी से करिएगा, ठीक है। हाँ, इतना आसान नहीं है। इसके बाद जब दोस्तों आप यह चीज कर दोगे ना, तब दोस्तों अब आप इसको जो है इंतजार करना है जब बच्चे बड़े हों, बड़े होने का, ठीक है। तो आपको रोज नोट करना है कि बच्चे कितने कितने बड़े होते जा रहे हैं। लेकिन इसके बाद जो कौवा है ना दोस्तों, तब वो, अब वो कौवा जो है अपना जो है रहस्यमय ज्ञान कह सकते हो, अपना रहस्यमय ज्ञान का प्रयोग करेगा। कौन? कौवा पक्षी। वो जाएगा जंगल में, एक ऐसी लकड़ी खोज के लाएगा जिसको मनुष्य भी नहीं खोज पाता आसानी से, सिवाय संतों के, सिवाय अद्भुत तांत्रिकों के। कौवा जाएगा उस लकड़ी को खोजेगा और खोजते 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 उस लकड़ी को प्राप्त करके ले, प्राप्त कर लेगा और उस लकड़ी को लेकर के आएगा। और फिर जो आपने छल्ले पहनाए उस बच्चे को, यानी जो कौवा पक्षी के बच्चे जो आपने छल्ले पहनाए, वो कौवा आएगा अपनी चोंच से दबाकर उस लकड़ी को लाएगा, उन छल्लों में लगाएगा, छल्ले लोहे के कट जाएंगे और उसके बच्चे आजाद हो जाएंगे उस छल्ले से। और वो, वो जो कौवा है ना, उस जादुई लकड़ी को वहीं पर ही छोड़ देता है, अपने घोंसले में रख देता है। कई बार वो जहां से लेकर के आता है वहीं फेंक कर आ जाता है, ऐसी परिस्थिति भी हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, लेकिन कई बार ऐसी परिस्थिति बन जाती है कि कौवा वहीं पर काट के वहीं पर ही अपने घोंसले में ही डाल देता है उस लकड़ी को। और उस लकड़ी को पहचानना बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि वो आम लक, आम लकड़ी जैसी ही दिखती है। इसके बाद फिर आपको देखना दोस्तों, जाना, देखते रहना। जब वहां से उस घोंसले से कौवा पक्षी के बच्चे उड़ जाए ना, तब आपको जाना है। कितना भी समय लग सकता है कौवे के बच्चे को बड़ा होने में, एक महीना, ठीक है, एक महीना हो गया, छब्बीस दिन हो गया, पैंतालीस दिन हो गया, या फिर दो महीना हो गया, ठीक है, समझ रहे हो बात। इसके बाद जो है समय के अनुसार, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जब बच्चे वहां से उड़ जाएं तब आपको क्या करना है, ऊपर जाना है, अपने साथ एक, एक गमछा ले जाना है, ठीक है, गमछा यानी साफी ले जाना है, ठीक है। जब आप उस पेड़ पे जाओगे चढ़ करके जहां पर वो कौवे के पहले बच्चे थे और जो छल्ले कट गए, तो आपको क्या करना है, उस पूरे घोंसले को, जी हाँ दोस्तों, उस पूरे घोंसले को जो है आपको एक अपने गमछे में बांध लेना है, पूरे घोंसले को उठा लेना, क्योंकि अब वो घोंसला काम का नहीं रहा, ठीक है। अब क्योंकि उसके बच्चे उड़ गए और वो भी हो गए आजाद, तो वो छल्ला समेत एक चीज ध्यान रखिएगा, उस घोंसले से एक लकड़ी ना गिरे। और उसको अपने जो क्या करना दोस्तों, आपको उसको आपको एक मफलर में, जी हाँ दोस्तों, एक मफलर या साफी में बांध लीजिए। जी हाँ दोस्तों, बांधने के बाद उसको बांधने के बाद दोस्तों उसको आप बांध लीजिए और चुपचाप जो है एक तालाब के पास जाइए। और तालाब के पास जो है दोस्तों आपको जो है क्या करना है कि इस इनको दोस्तों आपको क्या करना है कि इसको चुपचाप डाल देना तालाब में। और जो, जो लकड़ी सांप की तरह तैरे, सांप जैसी आकर हरकतें करे या सांप के आकार की दिखे, पानी में डालते हुए वो लकड़ी जो है सांप जैसी प्रतीत होगी, सांप जैसी दिखेगी, ठीक है। और अग-, ये, अगर यदि वो सांप जैसी नहीं दिखी तो दोस्तों वो तैरेगी उल्टी दिशा में, विपरीत, पानी के विपरीत दिशा में, ठीक है। तो दोस्तों आपको कई बार जो है वो लकड़ी, जादुई लकड़ी आपको भ्रम करेगी, सांप जैसा शकल दिखाएगी। तो दोस्तों आपको डरना नहीं है, उसको जो है दौड़ करके पकड़ लेना, उठा लेना पानी से बाहर, और जैसे ही उठाओगे ना वो लकड़ी के रूप में आ जाएगी। और आप इस जादुई लकड़ी से वो काम कर सकते हो जो आप सोच नहीं सकते हो। जी हाँ दोस्तों, यह है इतनी दिव्य जादुई लकड़ी है, मैं आपसे क्या बताऊं। इसके बाद आप किसी भी लोहे में लगाइए, झट से कट जाएगा। इसके बाद आप जो है दोस्तों यकीन मानिए, आप इस लकड़ी से कई प्रकार की तांत्रिक साधनाएं भी कर सकते हो। दोस्तों इसके बारे में मैं वीडियो पार्ट टू लेकर के आऊंगा, तो मेरा वीडियो पार्ट टू का इंतजार करिएगा, ठीक है, जो कि चितावर लकड़ी के ऊपर होगी। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। धन्यवाद। मेरी वीडियो पार्ट टू का इंतजार करिएगा, उसमें हम चितावर लकड़ी से जुड़े अनेकों रहस्यों के बारे में और भी जानकारी लाएंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। हम आप लोगों को बताएंगे धरती के अंदर गड़ा खजाना कैसे पता लगाएं कि धरती के अंदर जो छुपा खजाना है वो किस जगह है और इसको कैसे निकालें, पूरी जानकारी देंगे अपनी इस वीडियो में। तो आप सभी से अनुरोध, इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा। दोस्तों जो खजाना होता है उसको हम माया बोलते हैं, और जो ये माया रूपी ये खजाना होता है यह बहुत ही अद्भुत होता है। दोस्तों इसी खजाने को कैसे निकाल सकते हैं और पता कैसे करें कि खजाना कहां पर है, और जो इस खजाने की जो रक्षा करता है, जैसे आपने देखा होगा और कई बार सुना होगा, अपने अपने दादा दादियों से कि खजाने की जो रक्षा है वो नांग देवता करते हैं या कोई अदृश्य शक्ति करती है या फिर कोई दैत्य उस खजाने की रक्षा करता है या फिर कोई यक्ष उस खजाने की रक्षा करता है या फिर कोई यक्षिणी उस खजाने की रक्षा करती है या फिर कोई अप्सरा उस उस खजाने की रक्षा करती है। तो दोस्तों, हम इन शक्तियों को भी जो है भगा करके भी खजाना कैसे प्राप्त कर सकते हैं पूरी जानकारी बताएंगे, वो भी बिना किसी तांत्रिक की सहायता से आप लोग खुद जो है उस खजाने को पता लगा सकते हैं कि किस दिशा में और कहां पर खजाना छुपा है और आप उसको कैसे निकाल सकते हैं। पूरी जानकारी देंगे अपनी इस वीडियो में। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा। यदि हमारी वीडियो देखने से यदि किसी का भला हो जाता है तो दोस्तों हमारे वीडियो बनाने का जो उद्देश्य है वो पूर्ण हो जाएगा भली भांति प्रकार से। तो दोस्तों चलिए हम आपको बताते हैं कि धरती के अंदर जो छुपा खजाना है वो कहां कहां हो सकता है और इसको कैसे निकाला जा सकता है और जो खजाने की यानी जो इस माया रूपी निधि की जो अदृश्य शक्तियां सहायता जो रक्षा करती हैं, जैसे नांग हो गया खजाने की रक्षा करता है, दैत्य खजाने की रक्षा करते हैं और भूत प्रेत खजाने की रक्षा करते हैं, वैताल खजाने की रक्षा करते हैं और यक्ष, गंधर्व, यक्षिणी, योगिनी, बैताल आदि भी खजाने की रक्षा करते हैं। तो दोस्तों इन शक्तियों को भी हम जो है दूर भेज करके भगा करके भी खजाना प्राप्त कर सकते हैं बिना किसी तांत्रिक की सहायता से। तो दोस्तों चलिए हम आपको बताते हैं, लेकिन इससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए, क्योंकि हम अपने चैनल के माध्यम से इसी तरह की दिव्य रहस्यमय जानकारी लाते रहते हैं जो आपके ज्ञान में वृद्धि करता है। जी हाँ दोस्तों, और हमारी वीडियो को भी लाइक कर लीजिएगा। तो दोस्तों चलिए हम आपको बताते हैं, लेकिन दोस्तों इससे पहले हमारे कई दर्शक हैं जो हमसे कह रहे थे कि भैया जब भी हम कोई अपनी नई वीडियो लेकर के आते हैं उनको संकेत नहीं मिलता है। तो दोस्तों ऐसा है कि ये इसलिए होता है कि आप लोग जो है मेरे चैनल को सही प्रकार से सब्सक्राइब तो कर लेते हो, लेकिन आप घंटी सही प्रकार से नहीं दबाते हो। जी हाँ दोस्तों, तो इसलिए आप सभी से मैं प्रार्थना करता हूं, जो लोग भी चाहते हैं कि मेरी वीडियो समय पर प्राप्त हो और वो लोग मेरी सारी वीडियो समय पर देख पाएं रहस्यमय ज्ञान के बारे में, प्राचीन ज्ञान के बारे में, तो सबसे पहले वो लोग जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद सही से घंटी दबा लीजिए, आपको वीडियो में दिख रहा होगा, और इसके बाद हमारी वीडियो को भी लाइक कर लीजिए, ठीक है। और दोस्तों ऐसा करने से जब भी हम कोई नई वीडियो लेकर आएंगे उसका संकेत आप सभी को प्राप्त हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इसका कोई पैसा नहीं लगता यार, चैनल को सब्सक्राइब करो और घंटी दबाओ, क्योंकि हम ऐसी वीडियो लाते रहते हैं। और इसके बाद दोस्तों वीडियो को लाइक करो, इसका कोई चार्ज नहीं है, फ्री है यार। और इससे क्या होगा, आप हमसे जुड़ जाओगे और भविष्य में जब भी हम कोई नई जानकारी लेकर के आएंगे उसका संकेत आप सभी को तत्काल प्राप्त हो जाएगा और आप हमारी कोई भी वीडियो मिस नहीं कर पाओगे। तो दोस्तों चलिए हम आपको बताते हैं। मित्रों, यदि आपको कहीं किसी जगह पर शक है कि यहाँ खजाना है और आपके दादा दादियों ने या आपके पूर्वजों ने या फिर आपको किसी और ने बताया कि यहाँ पर खजाना है, तो दोस्तों आप सबसे पहले आपको क्या करना है कि उस जगह पर आपको जा करके जाना है जहां पर खजाने का अंदेशा है और वहां पर जो भी उबड़ खाबड़ मिट्टी है उसको दोस्तों क्या करिए, उसे खो मतलब ऊपर ऊपर का जो हिस्सा है उसको समतल बना दीजिए, ठीक है, थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का खोद करके उसको समतल बना दीजिए। और समतल बनाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, वहां पर जो है दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको गंगा जल से छींटे मारने हैं, ठीक है। लेकिन गंगा जल से छींटे मारने से पहले आपको वहां पर गंग जो गुलाब जल है ना उसके छींटे मारने। इसके बाद आपको जो है दोस्तों फिर गंगा जल से छींटे मारने। ऐसा करने के बाद आपको दोस्तों सूती का कपड़ा चाहिए, ठीक है, सफेद रंग का सूती का कपड़ा चाहिए। इसके बाद दोस्तों आपको वो सूती कपड़ा लेना है, जिस भी जितने हिस्से में आपको शक है कि जमीन के इतने हिस्से में खजाना हो सकता है, तो वहां पर आपको सूती का कपड़ा जो है बिछा देना है। बिछा देने के बाद, जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही अद्भुत और दिव्य प्रयोग है, इसको आराम से करके आप खजाना का पता लगा सकते हैं, निकाल सकते हैं। दोस्तों फिर उस जमीन को समतल करने के बाद आपको सूती का कपड़ा लेकर के आना है। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि जमीन में आपको पहले गुलाब जल के छींटे मारने, जहां जहां आपको अंदेशा की, कि धरती के इस एरिया में है, और इसके बाद वहां पर फिर जो है आपको गंगा जल से छींटे मारने। मारने के बाद फिर आपको दोस्तों क्या करना है कि जो सूती का कपड़ा है, जितनी जमीन में आपको अंदेशा है, तो जो सूती का कपड़ा है उसको गीला कर लीजिए। किसमें किसमें करना है आपको दोस्तों, उस सूती के कपड़े को जो है भी जो है आपको गंगा जल और पानी में मिला लीजिए और उसको जो सूती के कपड़े को उसमें गीला करके उसको उस वाले हिस्से पर जो है उसको जो आपको क्या करना है बिछा देना फैला करके। और दोस्तों इसके बाद जहां जहां अंदेशा है वहां वहां इसको फैला देना। इसके बाद दोस्तों आपको राई लेनी है, राई जानते हो ना, यानी सरसों, ठीक है। आपको सरसों के दाने लेने हैं और उनको जो है डाल देना है उतने पूरे एरिया में जहां जहां आपने सूती का कपड़ा बिछा रखा है गीला वाला। इसके बाद दोस्तों आप देखेंगे कि जहां पर भी खजाना होगा ना दोस्तों, वो खजाना जो है दोस्तों जहां पर खजाना हो, खजाना होगा, जहां पर आपने राई फेंका यानी सरसों के दाने डाले हैं, तो जो राई है ना वो दोस्तों वो जो है दोस्तों एक, एक तरह से कह सकते हो ना वो फूट जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जैसे दोस्तों खील होता है ना, खील खील जो है खिल जाता है, जैसे धान का खील बनाते हैं ना वैसी वो जो खिल जाता है। ऐसी सेम जो है दोस्तों जब आप राई को जो उस कपड़े पे डालोगे ना तो दोस्तों क्या होगा, जो राई होगी, जो सरसों के दाने होंगे वो खिल जाएंगे, यानी वो लाई की तरह खिल जाएगा। और दोस्तों आपको समझ जाना है फिर यहाँ पे खजाना है, तो आप आराम से जो है सावधानी पूर्वक जो है खजाने को खोद करके निकाल सकते हो, ठीक है दोस्तों। इससे दोस्तों आपको पता लग गया कि खजाना जो है यहीं पर है और अपने हिसाब से आप जो है खजाने को निकाल सकते हो, ठीक है। और दोस्तों इसके बाद अगला प्रयोग है, उसको ध्यान से सुनिए।
अगर आपको कहीं पर भी, जी हाँ दोस्तों, अगर आपको कहीं पर भी यदि आपको किसी एक पेड़ पर, जी हाँ एक पेड़ पर जो है बगुला बगुला, कौवा और हंस, ये तीनों पक्षी बैठे दिखाई दें उस पेड़ पर, तो दोस्तों समझ जाइए कि दोस्तों इस पेड़ के नीचे खजाना है। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि जो खजाना है ना, तो दोस्तों आपको उसी पेड़ के पास जाकर के जो खोदना है, तो आपको खजाना मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, अब दोस्तों हम आपको बताते हैं अगला प्रयोग यानी तीसरा प्रयोग। दोस्तों आपको जो है कपास, कपास का काला काला पौधा खोजना। जी हाँ दोस्तों, यानी कि काला कपास आपको खोजना है, सीधी सी बात। आपको सफेद कपास तो मिल जाएगा आसानी से, लेकिन आपको काले कपास का पौधा खोजना है, ठीक है। और दोस्तों जहां पर भी काला कपास का पौधा होता है, बहुत ही दिव्य दिव्य वातावरण होता है वहां का, क्योंकि दोस्तों जो काला कपास होता है वो जल्दी आसानी से नहीं मिलता। दोस्तों ये बहुत ही सरल और दिव्य प्रयोग बता रहा हूं आपको खजाना पता लगाने का, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि काले कपास के पौधे को खोजना है, और जब आप काले कपास के पौधे को खोज लोगे ना दोस्तों, तब आपको क्या करना है, उस पौधे के पास जा करके आपको प्रणाम करके जो है दोस्तों, और वहां पर जो है थोड़ा सा आपको क्या करना है, मैं विधि विधान से बताता हूं दोस्तों, कोई भी चीज हो ध्यान रखिए एक चीज, मेरी इसलिए वीडियो थोड़ी बड़ी हो जाती है ताकि आप लोगों को भी जो है कोई दिक्कत ना हो। जब आप काले कपास के पौधे को खोज लोगे ना, तो वहां पर आपको अपने साथ क्या लेकर के जाना दोस्तों, आपको थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा चावल लेकर के जाना है, ठीक है। और थोड़ा सा जो है आपको क्या करना है, अगरबत्ती ले जाइए और हल्का सा जल ले जाइए पीतल के लोटे में, उसको काले कपास के पौधे के जड़ में डालिए। डालने के बाद दोस्तों उस अदृश्य शक्ति की उपासना करिए, क्योंकि जो काले कपास का जो पौधा होता है, जो उसकी जड़ होती है ना, उसमें यक्षिणी का वास होता है, ठीक है। और वहां पर वो अदृश्य शक्ति वहीं पर ही उसी के नीचे खजाना छुपा के रखती है, ठीक है। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि जब आप जो है पीतल के छोटे लोटे से जो जल है ना उसको वहां डालना है। डालने के बाद दोस्तों आपको जो है हल्दी चावल, हल्दी चावल जो है उस पौधे की जड़ के पास लगाना है उस तने में। इसके बाद दोस्तों अगरबत्ती से पूजा करना है, प्रणाम करना है, ठीक है। और जो भी आपका मतलब प्रणाम करने के बाद, इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, फिर उसके नीचे आपको खुदाई करनी है, आपको खजाना मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको माया मिलेगी। और दोस्तों, और इसको जो है आपको कब करना है ध्यान रखिएगा, रात के समय मत करिएगा, दिन में ही खोजिएगा, ठीक है। क्योंकि अगर आप रात के समय जाएंगे तो उस टाइम वहां पर जो वो शक्ति है ना वो आपको वहीं पर मिलेगी, तो आप खजाना नहीं निकाल पाएंगे। इसलिए दोस्तों आपको पहले ही, यानी कि या तो आप जो आप जो है दस बजे से लेकर के जो है करीब चार बजे के बीच में आराम से खजाना निकाल सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद अगर आप वहां से खजाना निकालने का प्रयास करेंगे ना तो दोस्तों अच्छा नहीं होता, यानी कि दोस्तों वो शक्ति आ जाएगी और वो खजाना आपको नहीं ले जाने देगी, ठीक है। लेकिन दोस्तों जो मैंने आपको उपाय बताया ऐसा करेंगे तो आप खजाना वहां से भी प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों हम बात करते हैं मशरूम। जी हाँ दोस्तों, आपको मशरूम, मशरूम के छोटे छोटे पौधे खोजने हैं। और कहाँ पर, जहाँ पर दोस्तों ये पौधे कहाँ से कहाँ निकलते हैं, जहाँ कभी बारिश नहीं होती। और दोस्तों वहाँ पर अगर आपको मशरूम के पौधे निकल आए ना चार पांच की संख्या में या बहुत सारे या दो तीन चार, तो समझ जाइए उसके वहां पर भी खजाना है। क्योंकि दोस्तों क्या होता है तो आप यकीन मानिए, क्योंकि दोस्तों जहां बारिश और बारिश वगैरह होती है मशरूम वहीं निकलता है। लेकिन जहां बारिश ही नहीं हो रही है और जहां पर दोस्तों मशरूम निकल रहा है, जंगली मशरूम निकल रहा है, तो समझ जाइए कि यहाँ पर कुछ ना कुछ अलौकिक शक्ति है, यानी यहाँ कुछ ना कुछ दिव्य रहस्य छुपा हुआ है। तो दोस्तों उसके नीचे खोदना है, आपको खजाना मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों ये खजाना मिलते ही दोस्तों आपकी किस्मत पलट जाएगी, काया पलट जाएगी भाई साहब। तो दोस्तों ये है खजाना का ढूंढने का बढ़िया तरीका, प्राचीन प्रा, प्राचीन तरीके दोस्तों। और इसके बाद दोस्तों अब जो है अगला जो प्रयोग है हमारा उसको भी सुन लीजिए दोस्तों। अगला जो प्रयोग है दोस्तों बहुत ही अद्भुत है, बहुत ही हटके है। जी हाँ दोस्तों, खजाना पता लगाने का जो हमारा अगला प्रयोग है वो प्रयोग थोड़ा हटके है दोस्तों। इससे आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको एक ऐसा, जी हाँ दोस्तों, आपको एक जामुन का पेड़ खोजना जो पुराना हो, ठीक है, जो जो जामुन का पेड़ पुराना हो और उसके ऊपर आपको कौवा और यानी कौवा मादा और कौवा कौवा नर, ठीक है, यानी कौवा मादा कौवा नर दोनों हो, किसके, जामुन के पेड़ के ऊपर, और दोनों संसर्ग कर रहे हो, ठीक है। और उस समय तो समझ जाइए दोस्तों कि उसके उस उसी पेड़ के नीचे जो है खजाना है, ठीक है दोस्तों। क्योंकि दोस्तों जो जो कौवा नर है कौवा मादा है, ये हमेशा छुप करके ही संसर्ग करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आपको इस चीज को समझना है और देखना है, लेकिन आपको देखना कहाँ में कहाँ पे है कि जिस डाली की तरफ बैठ करके वो करे ना, उसी के ही आसपास वो खजाना है विद्यमान होता है, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं आपको यह जानकारी पसंद आई होगी और इन उपायों के द्वारा आप आसानी से खजाना पता लगा सकते हैं, खजाना निकाल सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और इनमें कई अदृश्य शक्तियां भी हैं जिनसे आपको अपना बचाव भी करना है, ठीक है। और एक जो है दोस्तों आखिरी में चीज बता देता हूं आपको, एक जो है रक्षा मंत्र का भी जाप कर लेना है, ठीक है। और वो रक्षा मंत्र जो है दोस्तों केवल और केवल आपको जो है 108 बार जप करना है, ठीक है। और वो रक्षा मंत्र है दोस्तों वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा, उसको केवल और केवल 108 बार जप लेना। जपने के बाद दोस्तों उस मंत्र को छोटी सी ताबीज में भर करके, चांदी की तवीज में, चांदी की तवीज में भर करके गले में धारण कर लेना, ठीक है। जब आप उस मंत्र का जाप करोगे ना, मंत्र जाप करने के बाद जब 108 बार जप कर लोगे, उसके बाद उस मंत्र में जो है दोस्तों आपको थोड़ा सा रोली लगाना, अक्षत डालना है, ठीक है। और उसको धूप दीप दिखाना है, फिर उसको एक चांदी की या तांबे की ताबीज में भर करके गले में धारण कर लीजिए। और धारण करने के बाद दोस्तों आप बे बेझिझक होकर के एकदम न्याय व्यवस्था के साथ सही तरीके से खजाना प्राप्त करिए, आपको निधि जरूर मिलेगी दोस्तों। क्योंकि ऐसा ऐसा कई लोगों ने प्रयोग करे हैं और उन लोगों को खजाना मिला है।
जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों खजाना जो है सदियों से ही खोजता खोजा जाता रहा है और और सदियों से ही ये माया रूपी खजाना रहा है। जी हाँ दोस्तों, और इसके बारे में हम आपको समय समय पर जानकारी देते रहेंगे और दोस्तों और भी खजाना से जुड़ी दिव्य जानकारियां लाते रहेंगे। उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। ऐसी ही जानकारी पाने के लिए मित्रों आप सभी हमसे जुड़े रहें। आपने हमारी वीडियो देखी, आपका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।